Hello dear students, welcome back to my YouTube channel Oxford classes में आप सबका स्वागत है दोस्तों। आइए वन वर्ड SUBTITUTION के हम कल के सेशन से आगे कैरी करते हैं। देखते हैं दोस्तों, पहला वर्ड है जोवियल। क्या है वर्ड है भाई? जोवियल। जोवियल वर्ड क्या होता है भाई, ज़रा बताइए। चीयरफुल एंड फ्रेंडली। क्या होता है? चीयरफुल। चीयरफुल तो आपको पता ही होगा, चीयर लीडर जानते हैं, वो लोगों को मनमौज करती है, एंजॉय दिलाती है। चीयरफुल एंड फ्रेंडली, फ्रेंड भी आपको अच्छा एंजॉय देता है। तो ये आपका यानी कि जोवियल होता है, खुशनुमा। क्या होता है दोस्तों? खुशनुमा। नेक्स्ट वर्ड चलते हैं कैनल। इसको पढ़ा जाता है नेल, के ई डबल, स्पेलिंग ध्यान रखिएगा, के E double N E L. ये होता है वह स्थान, कहते हैं वह स्थान जहाँ पर कुत्ते रखे जाते हैं। A home for dogs, a home for dogs यानी कि कुत्ते का रहने का स्थान, रहने का स्थान, इसको कहते हैं केनल। और के N E double L, के N E double L होता है मृत्यु के समय या मृत्यु संस्कार, मृत संस्कार के समय, मृत्यु संस्कार के समय के समय बजाया जाने वाला बेल, बजाया जाने वाला बेल या घंटा, इसे कहते हैं नेल। लैपिडिस्ट, लैपिडिस्ट क्या होता है? वन हु पर्सन जो, देखिए वह व्यक्ति जो कीमती पत्थरों को तराशता है। क्या करता है भाई? जो कीमती पत्थरों को काट छाट करके क्या करता है, अच्छा सा चित्रकारी बनाता है लैपिडिस्ट। ये होता है कीमती, जरा ध्यान दीजिए भाई, कीमती पत्थरों को काटने या छांटने वाला, ठीक है भाई, छांटने वाला या उनको नक्काशीदार बनाने वाला। लैक्सेटिव, लैक्सेटिव होता है पेट साफ करने की दवा, पेट साफ करने की दवा लैक्सेटिव होता है। नेक्स्ट वर्ड है लेजर। आप लोग लेजर जानते होंगे, लेजर आपके अकाउंटेंसी में ज़्यादातर आता है, जिसको होता है खाता या बही खाता, लेखा जोखा, यही कहते हैं बही खाता। नेक्स्ट वर्ड है लीर। लीर यानी कि शर्म भरी निगाह जो कामुकता पैदा करती है। ध्यान दीजिएगा, लीर क्या है? शर्म भरी निगाह जो आपके अंदर कामुकता पैदा करती है।
जैसे मैं कह दूं a shy look that is hurtful. Hurtful, hurtful का मतलब है जो दिल को छू ले। क्या छू ले भाई? जो दिल को छू ले। अ शाई लुक ऐसा, यानी कि शर्मपूर्ण, शर्मफुल निगाह या शर्मीला, शर्मीली निगाह, निगाह। ठीक है दोस्तों। लिगेसी, लिगेसी एक वर्ड है आपका वसीयत। क्या होता है भाई? वसीयत। Lexicographer, one who compiles dictionary, one who compiles, compiles dictionary, ये यानी कि जो डिक्शनरी बनाते हैं उसे कहते हैं लेक्सिकोग्राफर। जो डिक्शनरी बनाते हैं उसे कहते हैं लेक्सिकोग्राफर। नेक्स्ट वर्ड चलते हैं भाई, लिगामेंट। लिगामेंट होता है कनेक्टिंग टिश्यू, यानी कि जोड़ों की हड्डियां जहां पर जुड़ती हैं वो लिगामेंट कहते हैं। जोड़ों की हड्डियां, लिगामेंट जो जहाँ जुड़ती हैं भाई जोड़ों की हड्डियाँ, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? लिगामेंट। कनेक्टिंग टिश्यू वाला जो होता है, तो वही जोड़ों की हड्डियाँ के बीच, जोड़ों के बीच मजबूत हड्डियाँ जो कहते हैं, जोड़ों के बीच मजबूत हड्डियाँ जो आपको जोड़े रखती हैं, ये होता है लिगामेंट। नेक्स्ट वर्ड है लॉजिक। लॉजिक होता है लॉजिकल से बना है, जिसको हम लोग कह सकते हैं तर्क वितर्क या तर्क शास्त्र। नेक्स्ट वर्ड है लॉन्ग शोरमैन। लॉन्ग शोरमैन क्या होता है? वो होता है जो समुद्र तट पर सामान को डाउनवर्ड्स करता है और अपवर्ड्स करता है, यानी कि समुद्र तट पर जो सामान को चढ़ाने और उतारने का काम करता है। समुद्र तट पर सामान लादने और उतारने वाला। गेटिंग माय पॉइंट? चलिए next word, lunatic, a mad person. Mad person यानी कि पागल व्यक्ति, पागल जिसको कहते हैं। लिंग्विस्ट होता है भाषा विशेषज्ञ, जिसको हम भाषाविद भी कहते हैं या भाषा विशेषज्ञ।
ठीक है भाई। जाइब, क्रिटिक, क्रिटिसाइज मैनर। जाइब क्या होता है? अ क्रिटिकली मैनर या क्रिटिसाइज मैनर, यानी कि जिसकी हम कटु आलोचना करें, कटु आलोचना। बात समझ में आई दोस्तों? बोलिए, यहाँ तक बातें समझ में आई भाई? चलिए आइए नेक्स्ट वर्ड चलते हैं। चलिए देखिए दोस्तों, नेक्स्ट वर्ड है हमारा लायर। लायर क्या होता है? ये लायर वकील वाला नहीं है भाई, लायर होता है ये मांद या गुफा, मांद या गुफा जहाँ पर छोटे-छोटे जानवर रहते हैं, इसी को कहते हैं लायर। लैंडस्केप क्या होता है? किसी भूभाग का विहंगम दृश्य, किसी भूभाग का विहंगम दृश्य। मेरे कहने के मतलब, आप सोचिए जैसे रेगिस्तान है दोस्तों, रेगिस्तान में आप दूर दूर तक देखेंगे तो आपको कहीं कोई हरियाली नहीं दिखेगी, लेकिन यदि सोचिए वहीं पर कहीं एक अच्छा सा बढ़िया सा दृश्य बना दिया जाए तो वो उस भूभाग का बहुत अच्छा विहंगम दृश्य होगा, मनोरम दृश्य होगा। लॉयल्टी, लॉयल्टी क्या होता है? विश्वसनीयता, विश्वसनीयता। नेक्स्ट वर्ड चलते हैं, लेबरिंथ, डिफिकल्ट प्रॉब्लम या जटिल समस्या। लेबरिंथ क्या होता है? जटिल समस्या। नेक्स्ट वर्ड चलते हैं भाई, लिबर्टाइन। लिबर्टाइन क्या होता है? ये होता है आपका चरित्रहीन। क्या होता है भाई? चरित्रहीन। बात समझिएगा दोस्तों, क्या होता है लिबर्टाइन? चरित्रहीन, लिबर्टाइन। लोप, L O P P E, लोप क्या है भाई जरा बताइए, बहुत अच्छा वर्ड है लोप। देखिए भाई, बोलिए दोस्तों, L O P E, लोप क्या है? लोप वो होता है, देखिए कुछ लोग होते हैं जब चलने भी लगते हैं तो बड़ी लंबी लंबी डग से, यानी बड़े लंबे लंबे जो है पैरों के बीच गैपिंग से बहुत तेज़ी से चलते हैं, वही होता है लोप, यानी कि लंबे लंबे कदम से चलना, लंबे लंबे कदम से, कदम से चलना, इसे कहते हैं लोप। Maiden, one who speech first, यानी कि पहला भाषण जिसको कहते हैं वन हु स्पीच फर्स्ट, पहला भाषण। ठीक है दोस्तों, ये मैनोमीटर, मैनोमीटर तो आप लोग जानते होंगे, हवा का वेगमापी यंत्र। क्या होता है? हवा का वेग मापी यंत्र, इसी को मैनोमीटर कहते हैं। मेंटल, मेंटल, मेंटल वो मेंटल नहीं है, M A N T L E है दोस्तों। मेंटल होता है कि एक ऐसा ढीला ढाला वस्त्र, है ना, एक ऐसा ढीला ढाला वस्त्र जिसके बाजू एकदम ढीले ढाले हों, मतलब कि बाजू ढीले ढाले हों या बाजू ना ही हो, इसे कहते हैं मेंटल। ठीक, तो इसको लिखिए, एक ढीला ढाला वस्त्र जिसमें बाजू ना हो। Getting my point. Manuscript, manuscript होता है हस्तलेख, हस्तलेख जिसको कहते हैं मैन्युस्क्रिप्ट। मेटनी, मेटनी क्या होता है भाई? यानी कि मेटनी होता है दोपहर के बाद का सिनेमा शो, दोपहर के बाद का सिनेमा शो, यही होता है मेटनी। मैट्रिसाइड, जैसे हमने आपको इसके पहले ही एक वर्ड बताया है साइड, क्या होता है भाई? साइड, रिपीट कर देते हैं, साइड मिस होता है हमेशा, ये आपका एक रूट वर्ड होता है। तो यहाँ पर देखिए साइड लगा हुआ है, और मैट्रिसाइड यानी कि माता की हत्या, माता की हत्या। Getting my point. Next word चलते हैं मिडिएवल। मिडिएवल हिस्ट्री पढ़ते हैं आप लोग, वही है मध्ययुगीन, मध्ययुगीन यानी कि मध्य युगों का। मेडिटेशन, मेडिटेशन ध्यान केंद्रित करना, क्या होता है? संकेंद्रण या ध्यान केंद्रित करना, केंद्रित करना। चलिए भाई नेक्स्ट वर्ड चलते हैं मेमोयर्स। मेमोरी से बना है दोस्तों memoirs, M E M O I R S. ये क्या होता है कि अ कलेक्शन ऑफ आइडियाज़ या थिंकिंग्स, है ना, थॉट, यानी कि जो आप ओल्ड चीज़ों को, ओल्ड पुरानी आदतों को, पुराने यादों को आप संजो करके रखते हैं, वही है आपको मेमोयर्स, यानी पुरानी यादों को बनाए रखना, पुरानी यादों को बनाए रखना, इसी को मेमोयर्स बोलते हैं। Mercenary, one who works, one who works to take या to get price, to get money, यानी कि वह जो पैसे के लिए काम करता है उसको कहते हैं मर्सिनरी, या इसको हम बोलते हैं भाड़े का सैनिक, यानी कि जो भाड़े के लोग होते हैं जो पैसे के लिए काम करते हैं, इसी को कहते हैं मर्सिनरी। बात समझ में दोस्तों? बोलिए, यहाँ तक किसी कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? चलें नेक्स्ट वर्ड चलते हैं दोस्तों, आइए देखें।
देखिए दोस्तों, माइक्रोब, माइक्रोब क्या होता है? ये होता है सूक्ष्म जीव जो रोग पैदा करते हैं, जो रोग पैदा करते हैं। मिंट, मिंट क्या होता है? वह स्थान जहाँ पर सिक्के बनाए जाते हैं या ढाले जाते हैं, वह स्थान जहाँ पर सिक्के बनाए जाते हैं, बनाए जाते हैं, उसी को कहते हैं मिंट। मायरिस, मिराज जिसको पढ़ा जाता है मायरिस, यानी कि इसको कहते हैं मृग मरीचिका। अब मृग मरीचिका मतलब क्या होता है? यानी कि जैसे आप लोग गर्मी के दिनों में देखते हैं सड़कों पर जाते हुए दूर से दिखता है कि कहीं देखिए सड़क पर पानी गिरा हुआ है, लेकिन जब उसके पास पहुंचते हैं तो वो ऑटोमेटिक गायब होता है, है ना। तो वही होता है आपका मृग मरीचिका, यानी कि ये किसके कारण होता है? तो ये होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है। मिसएंथ्रोप, देखिए एक बार ध्यान दीजिएगा, मिस जहाँ भी लगता है आपको निगेटिव का भाव देता है, यानी कि नकारात्मक का भाव देता है। तो आप ज़रा यहाँ गौर करिएगा, मिसएंथ्रोप, मिसएंथ्रोप होता है जो मानव जात से घृणा करता हो, मानव जाति से घृणा करने वाला, इसी को हम लोग एक शब्द में मिसएंथ्रोप कहते हैं। मिसोगैमिस्ट, हमने आपको पहले ही वीडियो में आपको गैमी बताया था और गायनी बताया था, ये दो word G A double M I और G Y N E A gynae, ये बताया था आपका विवाह से संबंधित होता है और ये आपका महिला या स्त्री से संबंधित होता है। तो मिसोगैमिस्ट है तो ये जो विवाह या शादी, शादी परंपरा से घृणा करता है, नफरत करने वाला, या शादी परंपरा से नफरत करने वाला। ठीक है दोस्तों, मिसोगैमिस्ट क्या होता है? शादी परंपरा से नफरत करने वाला, नफरत करने वाला। नेक्स्ट वर्ड चलते हैं, मिसोगैनिस्ट। अब ये किसका, यानी कि औरत जात से घृणा करने वाला, औरत जाति से घृणा करने वाला। नेक्स्ट वर्ड चलते हैं momentous, M O M N T U O U S. ये क्या होता है मोमेंटुअस, बताइए भाई ज़रा, मोमेंटुअस क्या होता है आपका? जो होता है मोमेंटुअस या बहुत बड़ा, या बहुत बड़ा है ना भाई, मोमेंटुअस या विशाल या फिर यादगार, ये भी कह सकते हैं, यादगार। चल मोनेस्ट्री, मोनेस्ट्री क्या होता है भाई? साधु संन्यासी। हाँ, जहाँ पर साधु संन्यासी लोग रहते हैं, one who lives where saint, यानी कि जहाँ पर साधु संन्यासी रहते हैं, जहाँ पर साधु संन्यासी रहते हैं उसी को मोनेस्ट्री बोलते हैं। ठीक है भाई। मोनोगैमी, देखिए गैमी वर्ड आया। अब मोनो, अब याद रखिएगा मोनो भी आपका एक रूट वर्ड है। मोनो मिस क्या होता है? एक होता है। क्या होता है भाई? मोनो मिस एक होता है, जिसको हम एकाकी के नाम से जानते हैं, और पॉलीमिस होता है अनेक। क्या होता है भाई? अनेक। ये तो मोनोमिस एक होता है, ज़रा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर मोनोमिस एक की बात हो रही है और गैमीमिस विवाह होता है, तो एक विवाह यानी एकाकी विवाह, यानी कि जिसका एक ही विवाह हो। मोनोपोली, पॉलीमिस अनेक, मोनोमिस एक, और पॉलीमिस आपको अनेक भी होता है और पॉलीमिस आपका अधिकार, दोनों होता है भाई, अधिकार और अनेक बोथ होता है। तो यहाँ पर ज़रा ध्यान दीजिएगा, मोनोपोली होता है एकाधिकार। चलिए नेक्स्ट वर्ड चलते हैं, मोनोथीस्ट। ज़रा ध्यान दीजिएगा, मोनोथीस्ट। अब थीस्ट आपका ईश्वर से संबंधित है, मोनो से आपका एकल से संबंधित है, जिसको हम कहते हैं एकेश्वरवादी। क्या कहते हैं भाई? एकेश्वरवादी। मोर्स है, M O R E S है, ये कस्टम हैबिचुअल्स हैं या रीति रिवाज जिसको कहते हैं, रीति रिवाज। गेटिंग माय पॉइंट. चलिए भाई नेक्स्ट वर्ड चलते हैं, मॉर्टगेज। मॉर्टगेज क्या होता है? वह स्थान जहाँ पर मृत शरीर को रखा जाता है, वह स्थान जहाँ पर मृत शरीर को रखा जाता है, रखा जाता है। नेक्स्ट वर्ड चलते हैं भाई, मोर्चुअरी। मोर्चुअरी क्या होता है? मोर्चुअरी पढ़ा जाता है दोस्तों, ये होता है सौदा। क्या होता है भाई मोर्चुअरी? आपका ये सौदा। ठीक है भाई। चलिए दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पर देख लीजिए भाई, यहाँ पर थोड़ा सा इसका मैंने पहले लिख दिया। मोर्चरी होता है वह स्थान जहाँ पर पर मृत शरीर को शरीर को रखा जाता है, रखा जाता है। अरे सॉरी भाई सॉरी, मैंने थोड़ा सा ध्यान नहीं दिया। मॉर्टुअरी होता है वह स्थान जहाँ पर मृत शरीर को रखा जाता है, और मॉर्टगेज होता है कि जैसे आप किसी बैंक से उधार लीजिए या जैसे गिरवी के आधार पर आप बैंक से लोन लीजिए, वही है मॉर्टगेज। मॉर्टगेज क्या है भाई कि उधार लीजिए, है ना। तो जैसे कह दूँ घर खरीदने के लिए, खरीदने के लिए बैंक से पैसा लेना, बैंक से पैसा लेना, यही आपका मॉर्टगेज होता है। तो ये था प्यारे दोस्तों आज का सेशन हमारा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, thank you.